हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी लोगों का shiksha4naukari में। इस वीडियो लेक्चर में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं CTET के लिए आंसर की। यहाँ पर हम CTET जो 21 दिसंबर में आपका पेपर हुआ है, 21 ऑफ दिसंबर में जो पेपर हुआ है 2021 में, उसके लिए हम आंसर की को डिस्कस करने वाले हैं। और इसका हम सीडीपी वाला पार्ट हम डिस्कस कर चुके हैं, लिंक ऊपर I section में आ रहा है, ज़रूर जाकर चेकआउट कर लेना। अभी हम लोग जो डिस्कस करेंगे वो है हमारे पास साइंस का पोर्शन। मैथ्स और साइंस दोनों के लिए ये पोर्शन हम लोग डिस्कस करेंगे, यानी कि आंसर की रहेगी मैथ्स साइंस के लिए 21 दिसंबर वाला जो ऑनलाइन पेपर हुआ है आपका। टेलीग्राम पर ज़रूर कनेक्ट कर लेना, लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। स्टार्ट करते हैं अपनी आज की वीडियो, जिसमें हम देखेंगे कि साइंस और मैथ्स के क्वेश्चन। देखिए कुछ क्वेश्चंस मैं स्किप करूंगा जो हम पार्ट टू में डिस्कस करेंगे, ठीक है। इस क्वेश्चन, इस वीडियो में हम जितने क्वेश्चंस लगभग ऑलमोस्ट हम थर्टी क्वेश्चंस को डिस्कस कर लेंगे और रिमेनिंग क्वेश्चंस को हम जो है पार्ट नंबर टू में डिस्कस करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर वन से स्टार्ट करते हैं। Farmer decided to sow a crop in his farmland with high percolation rate. What crop according to you is better suited for its farmland? तो क्वेश्चन नंबर वन ये है हमारे पास। क्या बोलता है क्वेश्चन नंबर वन? कहता है कि एक फार्मर ने डिसाइड किया है कि वो क्रॉप को बोएगा अपने फार्म लैंड पर जिसका परकुलेशन रेट जो है बहुत ज़्यादा रहेगा। तो आपके हिसाब से कौन सी क्रॉप उसको बोनी चाहिए? परकुलेशन रेट मतलब जो ज़्यादा, जिसको ज़्यादा वाटर की आवश्यकता होती है, हाई परकुलेशन रेट जिसमें ज़्यादा पानी की आवश्यकता होती है, कॉटन, वीट, पैडी या फिर ग्राम। तो राइट आंसर है हमारे पास ऑप्शन नंबर थ्री, पैडी बोले तो राइस। आपको पता है धान, राइस की जो फसल होती है उसमें हाई परकुलेशन रेट यानी कि हाई वाटर डिमांड होता है, तो इसीलिए पैडी की फसल जो है बिल्कुल उपयुक्त रहेगी अगर कोई भी फार्मर जो है इस तरीके की हाई परकुलेशन रेट की कोई भी क्रॉप अगर बोना चाह रहा है तो। तो option number third is the right answer. Next बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर टू के साथ। क्वेश्चन टू बोलता है the angle of a triangles are in the ratio of three is to two is to four, the difference of the largest and the smallest angle of triangle is. बहुत आसान सा क्वेश्चन था, इस तरीके के मैथ्स के क्वेश्चन कभी भी नहीं छोड़ने हैं। राइट आंसर बताते हैं पहले आपको। राइट आंसर रहे हमारे पास option number two, right answer हमारे पास ऑप्शन नंबर फोर यानी कि फोर्टी डिग्री। अब ये फोर्टी डिग्री कैसा है, तीन रेशियो दिए गए हैं हमें, तो आपको पता है त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है भाई, एक सौ अस्सी डिग्रीज होता है, वन एटी डिग्रीज, ठीक है। अब आप यहाँ से क्या कीजिए, इन रेशियो को हमने माना three x, two x, four x क्या है, तीन भुजाएं हैं, किसके बराबर होगी, तीनों सम के बराबर होगी। तीनों को आप ऐड कर लीजिए, आंसर आपके पास जो आएगा वहाँ से क्या निकल जाएगी, आपके पास आ जाएगी एक्स की वैल्यू, और x की वैल्यू जब आपके पास आ जाती है तो आप उसको पुट कर दीजिए और डिफरेंस निकालना है आपको लार्जेस्ट और स्मॉलेस्ट का। तो यहाँ पर देख लो आप, ये हो जाएगा आपका five x plus four x यानी कि nine x is equal to one eighty, और यहाँ पर हो जाएगा nine x is equal to one eighty और x is equal to twenty. तो आपके पास x की वैल्यू कितनी आ गई, ट्वेंटी। तो आपको डिफरेंस क्या निकालना है, जो बड़ा और जो सबसे छोटा और सबसे बड़ा एंगल है। तो यहाँ पर जो सबसे बड़ा एंगल है वो क्या है हमारे पास, फोर एक्स, सबसे छोटा एंगल क्या है वो हमारे पास है टू एक्स। तो देखिए फोर एक्स में आप x की वैल्यू रख दो, कितना हो गया, एट्टी हो गया, और स्मॉलेस्ट एंगल कितना हो गया, टू एक्स यानी कि टू इंटू फोर्टी कितना हो गया, यहाँ पर कितना हो गया, चार दूनी आठ, और ये हो गया हमारे पास ट्वेंटी, सॉरी, तो ये टोटल निकल के कितना आ जाएगा, फोर्टी आ जाएगा। तो डिफरेंस हमारे पास कितना आ जाएगा, बड़े एंगल का और छोटे एंगल का डिफरेंस पूछा, forty minus eighty minus forty is equal to forty. तो आंसर हमारे क्या हो गया, ऑप्शन नंबर फोर। बात क्लियर हो गई, तीनों का हमें योग निकाल लिया, एक्स की वैल्यू निकाल ली, बड़ा और छोटे एंगल का डिफरेंस हमने निकाल लिया, बड़े की वैल्यू आ रही है हमारे पास अस्सी, छोटे की वैल्यू आ रही है हमारे पास चालीस, आंसर आ गया हमारे पास फोर्टी। बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन नंबर थ्री के साथ में। Which of the following item has the most potential for assessing a divergent thinking of the student? Divergent thinking क्या होती है, मतलब जब कोई भी एक स्टूडेंट विभिन्न दिशाओं में सोचता है, यानी कि out of the box thinking, और इस थिंकिंग से क्या होता है, आपकी जितनी भी खोज होती हैं, जो भी डिस्कवरीज होती हैं, वो आउट ऑफ the box, यानी कि आप कुछ हट के सोचेंगे। ऐसा नहीं है कि केवल एक ही डायरेक्शन में सोच रहे हैं, जो ट्रेडिशनली है ऐसा ही सोच रहे हैं, ऐसा नहीं करना। तो इनमें से कौन सा डाइवर्जेंट थिंकिंग ऑफ स्टूडेंट के असेस करने के लिए बहुत अच्छा रहेगा इन सारे ऑप्शंस में। तो थर्ड के लिए राइट आंसर है हमारे पास option number three, discuss the possible environmental consequences if all deer were disappear. कहने का मतलब है कि ऐसे कारक को आपको डिस्कस करना है कि यदि वातावरण से सारे डियर चले जाएंगे, डियर बोले तो हिरण, हिरण जो है अगर वो विलुप्त हो जाएंगे तो क्या होगा, एनवायरमेंटल पर इसका प्रभाव क्या होगा। तो आप क्या है इस चीज़ को आप एनालाइज करेंगे, फिर सोचेंगे डिफरेंट डायरेक्शन में। बाकी सब क्या है, देखो difference between food chain and food web, तो आप सीधा सीधा सा आंसर लिख दोगे, फूड चेन ये होती है, फूड वेब ये होती है। Why does a food chain always start with producer, तो एक सिंपल डेफिनेट आंसर आ जाएगा इसका। तो अगर डेफिनेट आंसर आपके पास आता है तो वो कभी भी डाइवर्जेंट थिंकिंग नहीं होती है। डेवलप ए फूड चेन, तो आपको सीधा सीधा आंसर दे दिया, यानी कि आपसे पूछा गया है व्हाट is your name, तो ये क्या हो गया, आपको पता है कि भाई एक ही नाम हो सकता है, मेरा नाम अमित है, मेरा नाम सुमित है, कुछ भी आप अपना नाम देंगे। लेकिन यहाँ क्या पूछा गया, डाइवर्जेंट थिंकिंग, कि आपसे पूछा गया है कि क्या प्रभाव पड़ेगा हमारे वातावरण पर अगर डियर विलुप्त हो जाए तो। तो यहाँ पर मल्टीपल आंसर आ सकते हैं आपके पास, तो option number three is the right answer. Next पढ़ेंगे भाई हम क्वेश्चन नंबर फोर आता है हमारे साथ सामने, और क्वेश्चन नंबर फोर है साइंस का, और यहाँ पर दिया गया है टाइप्स ऑफ रूट, यानी कि जड़ों के प्रकार दिए गए हैं और उसके एग्जाम्पल आपको करेक्ट मैच करना है। तो आपको बताना है कि टैप रूट किससे मैच करती है, ठीक है, प्रॉप रूट, स्लिट रूट किस चीज़ से मैच करती है। तो राइट आंसर है फोर का ऑप्शन नंबर थर्ड। तो देखिए फोर्थ के लिए right answer option number third है। थर्ड क्या बोलता है, ए मैच होगा सेकंड से, यानी कि जो टैप रूट है वो किसकी होती है भाई, कैरेट की होती है टैप रूट। बी मैच होगा फोर्थ से, यानी कि स्वीट पोटैटो की एडवेंटियस रूट होती है। थर्ड मैच होगा आपका प्रॉप रूट होती है किसकी, बेनियन ट्री की, और स्लिट रूट होती है आपकी थर्ड शुगर केन के साथ में। तो option number third is the right answer for question number four. Science का अच्छा क्वेश्चन था। नेक्स्ट बढ़ते हैं भाई हम क्वेश्चन नंबर आगे बढ़ते हैं सेवन के साथ में। देखो जो क्वेश्चन मैं मिस कर रहा हूँ वो हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे, ठीक है। A sum which will be which will earn a simple interest of rupees two five two zero at fourteen percent per annum in two years is. बहुत आसान सा क्वेश्चन था, सिंपल इंटरेस्ट का क्वेश्चन था। S I is equal to आपको पता है P into R into T upon hundred. इस वाले फॉर्मूले में आपको केवल सिंपल सा अपना आंसर रखना था। यहाँ पर इंटरेस्ट यानी कि सिंपल इंटरेस्ट दिया गया कितना है, 2520 दिया गया है। रेट ऑफ इंटरेस्ट भी दिया गया है। मूल प्रिंसिपल, प्रिंसिपल पूछ रहा है आपसे, 14 इंटू टी कितना, 2 साल का, डिवाइड कर दो आप इसको 100 से, तो यहाँ से आपके पास पी की वैल्यू निकल के आ जाएगी और पी कितना आ रहा है आपके पास 9000। आंसर कितना है हमारे पास, option number third is the right answer. Next बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर आता है हमारे पास 8। अब देखिए 8 क्वेश्चन में क्या पूछा गया भाई, एक स्कूल में एक मीटर की लंबी रस्सी को दिया गया है स्टूडेंट्स को और उनसे कहा गया है कि आप इसको अपनी सराउंडिंग्स में लेके जाइए 1 मीटर लंबा, हो सकता है वो उससे ज़्यादा जाए या उससे कम जाए, ठीक है। तो इस तरीके से जो रोप दी गई है तो उसका क्या प्रभाव पड़ेगा, ये क्यों करवाया जा रहा है, टीचर स्टूडेंट को 1 मीटर लंबी रोप देके फील्ड में भेज रहा है, इससे वो उसको क्या सीखने के लिए मिलेगा, ये स्टेटमेंट आपको बताना है। तो राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 8 के लिए ऑप्शन नंबर 1। क्या है भाई 1, A and B. It can be used as an activity to introduce standard unit as a length of, भाई देखिए इस एक्टिविटी का हम इस्तेमाल किस लिए कर सकते हैं कि बच्चों को हम बता सकते हैं मेजरमेंट, मापने की इकाई के बारे में बता सकते हैं। बी क्या बोलता है, it can encourage children to estimate length of the object in daily life. तो ठीक है भाई, ये क्या करेगा, बच्चे को एनकरेज करेगा किस चीज़ के लिए कि वो अपनी डेली लाइफ में जो है क्वेश्चंस को, मेजरमेंट को फॉलो अप कर सके with the help of this, ठीक है। तो option number A and B is the right answer for question number 8। Next बढ़ते हैं भाई क्वेश्चन नंबर 9 की तरफ। 9 बोलता है which of the following questions are investigable for middle school student, कि कौन सा ऐसा क्वेश्चन है जो इन्वेस्टिगेट करेगा, खोज करेगा। Why do we grow weak with age, कि हम एज के साथ क्यों कमज़ोर होते हैं। Consumption of what kind of food lead to stress free life, या फिर ऑप्शन 3 बोलता है which of the given sample of food item contain starch, why are lentils high in protein. तो कौन सा इन्वेस्टिगेबल क्वेश्चन है अगर मिडिल स्कूल स्टूडेंट की बात की जाए तो राइट आंसर है हमारे पास option number 4 is the right answer. भाई पेपर 2 को डिस्कस कर रहे हैं, ध्यान देना 21 दिसंबर का पेपर है ये, सीडीपी हम इसके डिस्कस कर चुके हैं, मैथ साइंस चल रहा है। तो option number 4 is the right answer. तो ये क्या है, एक इन्वेस्टिगेशन यानी कि डिस्कवरी वाला क्वेश्चन है कि भाई प्रोटीन हाई क्यों होता है, तो उसके पीछे रीजन्स होते हैं, तो वो यहाँ पर आपको डिस्कवरी क्वेश्चन है। नेक्स्ट हम बताएंगे क्वेश्चन नंबर, आगे बढ़ते हैं भाई, जो मैं मिस कर रहा हूं अब हम क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर 14 को, वो हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन नंबर 14 है हमारे पास, many classes 8 student of school are found to be believe that all metals hard, solid and sonorous. What would be the most appropriate pedagogical advice to teach the class? कहने का मतलब है क्लास 8 का स्टूडेंट है, वो बिलीव करते हैं कि जो मेटल्स होते हैं बहुत हार्ड होते हैं, सॉलिड होते हैं या सोनोरस होते हैं। तो इस एक्टिविटी को टीचर किस तरीके से इंट्रोड्यूस कर सकता है, तो 14 के लिए राइट आंसर हम लेंगे option number design hand on activity with hard and solid non metals. ठीक है, क्या कहने का मतलब है, देखो यहाँ पर कहने का मतलब है कि आपको बच्चे को बताना है कि जो मेटल्स होते हैं वो सॉफ्ट होते हैं या हार्ड होते हैं या नॉन मेटल्स होते हैं, सोनरस होते हैं, क्या होते हैं। तो आप उनको हैंड्स ऑन एक्टिविटी दीजिए, यानी कि प्रैक्टिकल एप्लीकेशन के थ्रू आप उनको समझा सकते हैं, कोई भी कार्य करके उनको बता सकते हैं कि हैंड्स ऑन एक्टिविटी के द्वारा ये प्रोसीजर क्लियर किया जा सकता है। तो ऑप्शन नंबर वन रहेगा इस क्वेश्चन का आंसर। नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन के साथ में। ठीक है, question number fifteen, Wires connected to two ends of an electric cells are immersed in the following liquids one after the other. In which of the following cases will the compass needle keep hereby slow show deflection? कहने का मतलब है कि एक कंपास की नीडल है, एक पूरा सर्किट बनाया गया है, तो उसमें जो कंपास की नीडल है कौन सा सॉल्यूशन डालने पर डिफ्लेक्शन शो करेगी, यानी कि सुई मूव करेगी। भाई देखो सुई तभी मूव करेगी जब इसमें से बिजली पास हो जाएगी किसी भी सॉल्यूशन में, यानी कि गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होगा तो कंपास की नीडल मूव करेगी, अगर बैड कंडक्टर होगा तो कंपास की नीडल मूव नहीं करेगी, क्योंकि अगर बैड कंडक्टर में से इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं होती है। तो आपको बताना है कौन सा सोल्यूशन जो है अच्छा कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का, वही कंपास की सुई को घुमा पाएगा। तो 15 के लिए जो हमारे पास राइट आंसर है that is option number three. यहाँ पर जो साल्ट सॉल्यूशन होता है भाई, साल्ट सॉल्यूशन जो है बहुत एक अच्छा सॉल्यूशन है जो क्या करता है भाई, आयनों में विभाजित हो जाता है और इलेक्ट्रिसिटी को अपने में से पास करा देता है। डिस्टिल्ड वाटर तो बैड कंडक्टर होता है, तो इसलिए सेकंड ऑप्शन हट जाएगा, सेकंड यहाँ से भी हट जाएगा। तो राइट आंसर क्या रहा हमारे पास, थर्ड, फर्स्ट नहीं आएगा हमारे पास, option number third is the right answer for question number fifteen. बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन के साथ में। Which of the following is acceptable guiding factor for developing science text book for our country like India. तो आपको बताना है कि कौन सा गाइडिंग फैक्टर है साइंस टेक्स्ट बुक्स को डेवलप करने के लिए with respect to our country India. तो राइट आंसर रहेगा हमारे पास option number one, there should be opportunity for learner to appreciate how the concept of science evolve with time. तो option number A is the right answer रहेगा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन के लिए, option number A correct answer. Next बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर सेवनटीन के साथ में। देखिए, Anjana takes two blocks of identical size, one is made up of aluminium and other is made up of lead, she submerges them into the water, which of the following statement true. कहने का मतलब है एक हमारे पास ये बॉक्स है, बॉक्स ए, दूसरा है हमारे पास box B, box A aluminium का है, बॉक्स बी किसका है, लेड का है, इनको पानी में डाल दिया जाता है। अब आपको बताना है कि क्या कंडीशन होगी। Buoyant forces can not be determined, buoyant forces acting on aluminium is equal to buoyant forces acting on lead, बिल्कुल नहीं। आपको पता है कि भाई एल्यूमिनियम होता है, पानी में डालो तो तैरता रहता है, लेड को अगर आप डाल दोगे तो वो पानी में डूब जाती है। रीज़न क्या है, सिंपल सी बात है भाई, सेवनटीन के लिए राइट आंसर ऑप्शन नंबर फोर, जिस पर भी बायोंट फोर्सेज ज़्यादा लगे, बायोंट फोर्स यानी कि अपवर्ड फोर्स जो ऊपर की तरफ लगता है, जो किसी भी वस्तु को पानी में तैरने में मदद करता है, अगर वो ज़्यादा होगा किसी भी ऑब्जेक्ट पर तभी वो फ्लॉट कर सकता है, अदरवाइज नहीं करेगा। अगर वेट ऑफ the body ज़्यादा हो जाएगा तो ये सिंक हो जाएगा। तो एल्यूमिनियम इसीलिए सिंक नहीं करता है। तो buoyant force acting on aluminium क्या है, ज़्यादा है buoyant force acting on the lead, इसलिए एल्यूमिनियम जो है ऊपर तैरता रहता है और लेड डूब जाती है। Option number four right answer. Next question number बढ़ते हैं हम 18 के साथ में। Height and base of a one cylinder are respectively 30 centimetre and 6 centimetre. यहाँ पर पूछा गया the ratio of the volume, आयतन का रे आयतन का रेशियो पूछा गया है किसमें, सिलेंडर में। क्या दे रखा है, दो सिलेंडर दे रखे हैं, यानी कि H1 दे रखी है 30 सेंटीमीटर, R1 दे रखी है हमारे पास 6 सेंटीमीटर, H2 दे रखी है 15 सेंटीमीटर और R2 दे रखी है हमारे पास 12 सेंटीमीटर। लगा दो फॉर्मूला और आ जाएगा आपके पास आंसर। क्या वॉल्यूम का फॉर्मूला लगाना है, क्या होता है pi r square, pi r, pi r square h, तो ये आर वन हो जाएगा, एच वन हो जाएगा, divided by pi r two square h two, pi से पाई कैंसिल हो जाएगा। वैल्यू डालो आप सारी की सारी यहाँ पर वैल्यू डालो और आपके पास रेशियो निकल के आ जाएगा, और रेशियो हमारे पास रहेगा 18 का, option number four, one is to two ratio निकल के आएगा, तो option number four is the right answer. आसान क्वेश्चन था मैथमेटिक्स का। नेक्स्ट बढ़ते हैं भाई क्वेश्चन नंबर 19 के साथ में। एक class four teacher find that few student in her class are not able to read and hence are unable to express their understanding of science concept, the teacher should. तो 19 के लिए राइट आंसर है ऑप्शन नंबर 2। कहने का मतलब है क्लास फोर्थ का एक टीचर जो पढ़ा रहा है क्लास फोर्थ में, उसमें कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जो लिखने में कैपेबल नहीं हैं, तो उनको समझाने के लिए टीचर को क्या करना चाहिए, use stories and science literature, option number two is the right answer. क्योंकि दूसरे जो ऑप्शन हैं वो बिल्कुल भी अप्रोप्रिएट नहीं है, क्योंकि पहला ऑप्शन कहता है inform parents about this problem, भाई इस प्रॉब्लम के बारे में माता पिता से बता के कुछ नहीं होगा, टीचर को खुद सॉल्व करनी पड़ेगी। Instruct student to learn to read, instruct करके कुछ नहीं होगा अगर बच्चे को पढ़ना ही नहीं आ रहा है तो। इन्फॉर्म ए स्पेशल एजुकेटर, आप किसी भी स्पेशल एजुकेटर को नहीं बुलाएंगे क्योंकि ये आपकी ड्यूटी है, आपको अलग अलग मेथड्स के थ्रू बच्चे को समझाना है, तो आपको स्टोरीज़ का और साइंस लिटरेचर का इस्तेमाल करना है। B is the right answer. Next आता है हमारे पास question number twenty one, industries like rubber, automobiles and petrochemicals release harmful gases responsible for acid rains, oxide of which elements makes up these gases. तो सीधा सीधा पूछा गया है कि भाई एसिड रेन किसकी वजह से होती है, ये पूछा गया है, क्योंकि जितने भी ऑटोमोबाइल्स होते हैं, इंडस्ट्रीज होती हैं, सब एसिड रेन कॉज करती हैं। किसकी वजह से? क्योंकि एसिड रेन होती है sulphur dioxide plus nitrogen dioxide, S O two plus N O two का कॉम्बिनेशन होता है जो एसिड रेन होती है। तो ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल correct answer. Nitrogen and sulphur के क्या होते हैं भाई, ये ऑक्साइड्स होते हैं जो एसिड रेन होते हैं। ऑप्शन ए करेक्ट रहेगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं भाई क्वेश्चन नंबर 22 के साथ। Which of the following is true for light as travel from air to water. Air से अगर लाइट हमारी एक मीडियम क्या है, एयर, एयर रेयरर मीडियम है और वाटर कैसा है, डेंसर मीडियम है। तो रेयरर मीडियम से डेंसर मीडियम पर अगर हमारी लाइट जाती है तो क्या होगा, ये हमें बताना है वेलोसिटी बढ़ेगी, फ्रीक्वेंसी घटेगी, वेवलेंथ एंड वेलोसिटी कम होगी, वेवलेंथ एंड फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी। तो देखो एयर से वाटर में जब जा रही है तो ये क्या डेंसर मीडियम है, ये क्या रेयर मीडियम, तो वेलोसिटी पहली बात कम हो जाएगी, यहाँ ध्यान रखना वेलोसिटी डिक्रीज हो जाएगी। तो ये आगे हमारे पास वेलोसिटी डिक्रीज, और वेलोसिटी डिक्रीज होती है तो वेवलेंथ भी आपकी डिक्रीज हो जाएगी। तो option number third is the right answer. Wavelength and velocity अगर रेयर मीडियम से डेंसर मीडियम में जा रहे हैं तो डिक्रीज होता है, ध्यान रखना, प्रकाश की चाल की बात हो रही है यहाँ पर। नेक्स्ट बढ़ते हैं भाई आगे क्वेश्चन नंबर 23 के साथ में। Which of the following question should a teacher consider while planning science activity for student. भाई साइंस की एक्टिविटी प्लान करनी है टीचर को, तो क्या एक्टिविटी करेगा वो? Help in arriving at the answers of the text book की जो आंसर लिख के हेल्प करेगा बच्चों की। अगर वो साइंस की एक्टिविटी देता है बच्चों को तो टीचर क्या हेल्प किस तरीके से करेगा, आंसर ही बता देगा? जी नहीं। Appeal to student for from all cultural background, सभी कल्चरल बैकग्राउंड से अपील करेगा कि भाई जो एक्टिविटी है उसमें इन्वॉल्व हो जाओ। Provide an opportunity to apply science concept, बिल्कुल सही है। Help student to perform well in formative assessment, जी नहीं। राइट आंसर बी और सी रहेगा इसका, बी और सी यानी कि ऑप्शन नंबर टू। कहने का मतलब है कि अगर टीचर ने कोई भी एक्टिविटी दी है स्टूडेंट को तो उसको क्या करना चाहिए, बच्चों की मदद कर देनी चाहिए जिससे वो अच्छे नंबर लेके आए, या उनकी टेक्स्ट बुक से उनकी हेल्प करनी चाहिए, ऐसा कुछ भी नहीं करना है। केवल पहले तो मोटिवेट करना है कि सभी छात्र उसमें भाग लें एक्टिविटी में। दूसरा उनको अपॉर्चुनिटी देनी है कि वो अपने साइंस के कॉन्सेप्ट को अप्लाई कर सकें जो एक्टिविटी दी गई है उसमें। तो option number two is the right answer, B and C. Next आता है हमारे पास क्वेश्चन नंबर आएगा हमारे पास ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फोर हमने स्किप कर दिया है, नेक्स्ट वीडियो में लेंगे इसको हम। ट्वेंटी फाइव आता है, बस सिंपल से यहाँ पर नंबर्स दिए हैं, इसको बताना है किसके बराबर होगा। तो ये हो गया two by three multiply by आपको पता है नौ दस टेन बाई थ्री हो जाएगा यहाँ पर, ट्वेंटी बाई नाइन हो गया। अब ट्वेंटी बाई नाइन को फिर दोबारा से आप चेंज कर लो, किस में आ जाएगा, ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव का right answer option number three, two by two right two by nine हो जाएगा, टू बाई नाइन ये हो जाएगा भाई। सिंपल सी इक्वेशन थी भाई आपके पास, एक नंबर का एकदम से सॉल्व कर लेते इसको। नेक्स्ट बढ़ाते हैं क्वेश्चन नंबर 26 पर। आपसे यहाँ पर शॉर्ट फॉर्म पूछे गए मैथमेटिक्स में। ये क्वेश्चन मैंने कई बार अपनी मैथमेटिक्स की पैडागोजी में कराया है, तो मेक श्योर आप CTET के लिए अगर प्रिपेयर कर रहे हैं, आगे भी करते रहेंगे, तो आप मेक श्योर आप इस वीडियो को शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि ये वाला क्वेश्चन मैंने अपनी लाइव सेशन में बहुत कराया है। G A N I T stands for, mathematics से लिया गया क्वेश्चन है, इसकी फुल फॉर्म क्या होगी? राइट आंसर है growing, G for growing, A for aptitude, N for numerical, I for innovation and T for training. बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं ट्रेनिंग में और टेक्निक्स में, तो यहाँ ट्रेनिंग राइट आंसर है और ए का मतलब एप्टीट्यूड, बाकी तो सब सेम ही है। Option number A is the right answer. Growing aptitude in numerical innovation and training is the right form of GANT. Next बढ़ते हैं भाई क्वेश्चन नंबर 27 के साथ में। फैक्टोरियल दिया है यहाँ पर, बहुत ही आसान था भाई, आपको बताना था x square minus seventeen x minus thirty eight, इसके फैक्टर्स कर लो। X square minus thirty eight को हम किस तरीके से लिख सकते हैं यहाँ पर, nineteen x plus two x minus thirty eight, ये हो गया सिंपल। अब आप क्या करो यहाँ पर कुछ भी नहीं करना, सिंपल से आप इसके x कॉमन निकाल लो, x माइनस नाइनटीन हो गया, यहाँ से आप टू कॉमन निकाल लो, क्या हो गया x माइनस नाइनटीन हो गया। अब देख लो कॉमन वाला एक तरफ कर दो, x प्लस टू और x माइनस नाइन नाइनटीन, तो ये आ गया आपका ऑप्शन नंबर फोर। बहुत ही आसान से क्वेश्चन थे यार, मैथमेटिक्स के क्वेश्चन तो बहुत ईजी थे। अब आता है हमारे पास क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, स्किप करेंगे। नेक्स्ट बढ़ते हैं भाई क्वेश्चन नंबर थर्टी पर। Which of the following statement is correct regarding the temperature of the blue zone, the outer most zone of the flame. जो फ्लेम होती है आपकी, जो गैस की फ्लेम होती है, उसमें आउटर मोस्ट जो फ्लेम होती है उसको ब्लू जोन कहते हैं, तो उसका टेम्परेचर क्या होता है? तो राइट आंसर है option number A, temperature is much higher than hundred degree centigrade. तो भाई इसका टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है, अप्रॉक्सीमेटली जो बाहर की फ्लेम की जो बाहरी लेयर होती है चौदह सौ डिग्री सेंटीग्रेड हाईएस्ट होता है इसका टेम्परेचर। तो ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं भाई क्वेश्चन नंबर थर्टी टू पर। If one of the angle of triangle is hundred, then the angle between the bisector of the remaining angle of the triangle क्या होगा इसका? बहुत आसान सा क्वेश्चन है, आसान तो नहीं है खैर, ये क्वेश्चन तो टफ है, ये क्वेश्चन टफ है, पूरे थ्योरम से सॉल्व होगा। कहने का मतलब है ये कह रहे हैं एक ट्राइंगल में अगर एक एंगल सौ है तो रिमेनिंग दो जो है उनके बाइसेक्टर्स का एंगल कितने होंगे ये पूछा जा रहा है, ठीक है। उनके बाइसेक्टर कहाँ मिलेंगे, जीरो मतलब ओ पॉइंट पर आके मिलेंगे। तो राइट आंसर रहेगा इसका ऑप्शन नंबर फोर, एक सौ चालीस निकल के आएगा। क्वेश्चन लेंदी है, ये हार्ड क्वेश्चन था। नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री के साथ में। यहाँ पर दो ऑप्शंस दिए हैं। पहला असर्शन बोलता है fruits and vegetable like apple, tomato, kiwi, cucumber, peaches should be peeled before eating. Reason दिया गया है the peel of some fruit vegetable contain maximum amount of fibres. कहने का मतलब है जैसे हम एप्पल खाते हैं, कीवी खाते हैं, कुकुम्बर खाते हैं, तो उन्हें हम छील के खाते हैं। पहला स्टेटमेंट। छीलने से दूसरे में दिया है कि छीलने से फ्रूट्स के में जो फाइबर होता है वो रिमूव हो जाता है। तो भाई दोनों स्टेटमेंट सही हैं। ऑप्शन नंबर थर्ड दोनों स्टेटमेंट सही है और R is the correct explanation of A कि भाई हमें छील के क्यों नहीं खाना चाहिए, क्योंकि फाइबर्स निकल जाते हैं। तो option third is the right answer. Next बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर हम थर्टी फोर पर बढ़ेंगे, नहीं थर्टी फाइव करते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव दिया है, यहाँ पर ए बोला है रिप्रोडक्टिव ग्लैंड्स, बी बोलता है male reproductive part of flower, C बोलता है फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट, यानी कि जो स्टाइल, स्टिग्मा या स्टेमन क्या चीज़ें हैं जो सही है वो हमको बतानी है। तो थर्टी फाइव के लिए राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्टी फाइव के लिए राइट आंसर रहेगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर फोर। तो देखिए ऑप्शन नंबर फोर क्या बोलता है, ए ए किस चीज़ से मिलेगी, ओवरी क्या है, reproductive glands containing one or more ovules. Stamen क्या है भाई, male reproductive part of flower जो होता है उसको हम स्टेमन बोलते हैं। पिस्टिल क्या है, female reproductive part of flower जो है वो उसको हम बोलते हैं पिस्टिल। तो इसी से ही हमें मैचिंग करना था। और ए क्या है, ovary reproductive gland containing more और ओव्यूल्स। तो option number four is the right answer. Flower के बारे में था ये क्वेश्चन। नेक्स्ट आता है question number thirty six, the fact that there is a fraction between any two fractions is called. Simple सा divisible property of a fraction. Option number A is the right answer. Next बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर हम थर्टी सेवन के साथ में बढ़ेंगे। मैं यहाँ पर इक्वेशन दी है, एट, अरे बहुत आसान है, eight x plus thirty three is equal to twenty five plus seventeen x. इसमें वैल्यू बतानी है हमें एक्स क्यूब प्लस टू कितना होगा। यहाँ से एक्स की वैल्यू निकाल लो और उसका क्यूब करते चले जाओ, तो आंसर आएगा हमारे पास ऑप्शन नंबर थर्ड आएगा हमारे पास nineteen seventy upon seven two nine. बात क्लियर। यहाँ पर एक्स की, इस इक्वेशन से आप एक्स की वैल्यू निकाल के यहाँ पुट कर दो बस। आगे बढ़ते हैं भाई क्वेश्चन नंबर थर्टी एट। यहाँ पूछा गया P Q R S is a quadrilateral in which P R and Q bisect each other, P R is equal to Q R then P Q R S is a क्या होगा। भाई ये क्वाड्रिलेटरल के बारे में बात की जा रही है यहाँ पर, तो इस क्वाड्रिलेटरल में P Q and Q S क्या है, बाइसेक्ट करते हैं एक दूसरे को और ये दोनों एक दूसरे के बराबर भी हैं, तो पी क्यू आर एस क्या होगा ये पूछा गया। रोम्बस होगा, पैरेललोग्राम, ट्रेपिज्म या फिर रेक्टेंगल। तो राइट आंसर रहेगा थर्टी एट का ऑप्शन नंबर टू पैरेललोग्राम होगा यहाँ पर, ये B is the right answer. Next आता है क्वेश्चन नंबर हमारे पास thirty nine, which of the following represent the increasing order of melting points of the metal, कि आपको मेटल्स के गलनांक जो है असेंडिंग ऑर्डर में बताने हैं कि किसका सबसे कम है और फिर किसका सबसे ज़्यादा है। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री। देखो मर्करी का सबसे कम है, फिर एल्यूमिनियम का ज़्यादा है, फिर कॉपर का और फिर आयरन का। तो option number third is the right answer for question number thirty nine. तो भाई इस वीडियो लेक्चर में हमने ऑलमोस्ट थर्टी क्वेश्चन डिस्कस कर लिए हैं। रिमेनिंग थर्टी क्वेश्चन जो है नेक्स्ट पार्ट नंबर टू में डिस्कस करेंगे, जिसमें हम मैथ्स साइंस डिस्कस कर रहे हैं CTET की आंसर की के लिए। वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। मिलेंगे इस वीडियो के पार्ट नंबर टू पे, तो मेक श्योर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें क्योंकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा रिमेनिंग मैथ्स साइंस की जो आंसर की रहेगी ट्वेंटी वन ऑफ दिसंबर के लिए। Thank you for watching this video.